नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. पूजा पाठ करते समय आंखें कभी-कभी नम हो जाती है, कभी नींद आने लगती है, कभी उबासी आती है, कभी एकदम से छींक आ जाएगी और कभी तो dipakmefool बनने लगता है, कभी भगवान के सामने से पुष्प गिराता है। आखिर इसके मायने क्या हैं? पूजा करते समय बहुत सारे शुभ और अशुभ चीज़ें होती हैं जो हमें ये बताती हैं कि आज आपके जीवन में क्या होने वाला है। कभी-कभी कुछ चीज़ें परेशानियां भी लाती हैं। कई बार आप सवाल आपको समझ में नहीं आते, उनके जवाब की आखिर हो क्या रहा है। तो पूजा करने के समय आज हम आपके जो भक्ति भाव है उस पर हम प्रश्न, प्रश्न नहीं करेंगे, बल्कि जब आप भगवान की पूजा करते हैं तो भगवान आपकी पूजा स्वीकार कर रहे हैं या नहीं, यही तो शुभ और अशुभ संकेत हमें पता चलता है। हमारे धार्मिक ग्रंथ पुराण कहते हैं कि सच्चे मन से निष्काम भाव से जब आप पूजा करते हैं तो आपकी पूजा हर हाल में स्वीकार होती है। धार्मिक मान्यता में जब भी आप अपने इष्ट देव के समक्ष कोई दीप प्रज्वलित करते हैं तो आप दीपक की लौ से अपने परमात्मा से जुड़ जाते हैं और धीरे-धीरे दीपक की लौ बहुत ही सुंदर रूप से स्थिर हो जाती है। अब ऐसी अवस्था में आपको महसूस होता है कि जैसे अंदर से आप भाव विभोर हो रहे हैं, अंदर से बस आप भगवान और आप हैं, बीच में कुछ नहीं है, दिमाग में कुछ नहीं चलता, सब कुछ शून्य हो जाता है। तब ये मान के चलिए कि भगवान आपके साथ है, आपकी पूजा स्वीकार हो रही है। पूजा के समय भूल कर भी नकारात्मक चीजें मन में ना आने दें, कभी-कभी वो भी आ जाती है। जब ऐसा हो तो जीभ को काटें जोर से। ऐसा करने से क्या होगा, आपकी तंद्रा तुरंत भंग होगी और तुरंत आप सही तरीके से भगवान के सामने आ जाएंगे। अगर दीपक की लौ में फूल बन जाए तो इसका मतलब है आपकी पूजा स्वीकार हो गई। अगर आपके सामने पुष्प गिर जाए तो इसका भी मतलब है आपकी पूजा स्वीकार हो गई। और जब आंसू आ जाए तो इसका मतलब है कि भगवान के साथ आप जुड़ चुके हैं, अब सब कुछ उन पे छोड़ दीजिए। जब हाफी आए तो इसका मतलब है आपका मन भटक रहा है, तो भटकाव से बचिए। कई बार होता है आप बैठे-बैठे पूजा करते हैं, पैर सर में दर्द होने लगता है, पैर जाम हो गया, भारीपन लगने लगा, तो ऐसा भी समझिए कि नेगेटिव एनर्जी आपके साथ है। तो इनसे बचने के लिए आपको पूजा पाठ घर में कराना चाहिए। सुबह शाम तीन-तीन बार शंख बजाना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें आपकी पूजा में बाधाएं डालने की कोशिश कर रहा है। आप देखते हैं कि धूप आदि का धुआं, गंध आपके मंदिर में रखी प्रतिमा या भगवान की मूर्ति की तरफ जा रहा है, तो ये समझ लें कि आपका पूजा ईश्वर स्वीकार कर रहे हैं। कई बार देखे होंगे घर में विशेष त्योहारों में जब आप साफ सफाई करते हैं तो उसमें आप ऐसे समय में आपको लगता है जैसे सब कुछ बदल गया है, बहुत अंदर से खुशी होती है। तो ये चीज़ें का मतलब है कि अब आपके घर में लक्ष्मी स्थिर हो रही है।
लेकिन जब दीपक में फूल बने, फूल कैसे बनता है? जब आप दीपक जलाते हैं, उसकी बाती का जो मुंह होता है ना, जहाँ पर आपने जलाया है, रोशनी प्रज्वलित की है, तो वहाँ पर आप देखिएगा दीपक में हल्का सा फूल टाइप आ जाता है, चाहे वो धागे का हो या रुई का हो। जब ऐसा बने तो इसका मतलब है मनोकामना।